हाय गाइस, मेरा नाम है साहिल खान और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ और बहुत बड़ी न्यूज़ है भाई, Singapore के साथ में UPI पे हमारा टाई अप हो गया है। अगर आपको Singapore में किसी को पैसा भेजना है और वहाँ से लेना है तो आप UPI के थ्रू ट्रांसफ़र कर पाओगे। जो Singapore का खुद का पेमेंट्स नेटवर्क है पे नाउ करके, उनके साथ में लिंक किया गया है। मोदी जी ने बोला है कि बहुत बड़ा माइलस्टोन अचीव किया गया और ये बहुत बढ़िया चीज़ है। देखो सिंपल सी बात क्या होगा, UPI की तरह इंस्टेंट पैसा आ जाएगा और चार्जेस भी उस लेवल के नहीं लगेंगे जितने लगते हैं। बहुत टेंशन है अगर आप बाहर से रेमिटेंस लेते हो, बाहर से पैसा अगर इंडिया में मंगाते हो तो तीन दिन चार दिन लग जाते हैं और चार्जेस भी अच्छे खासे लगते हैं और जो कि कोई सेंस नहीं लगता। हाथ के हाथ पेमेंट होनी चाहिए जैसे हम नॉर्मली इंडिया के अंदर करते हैं, वो चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती। अगली खबर Apple की है। तो भाई Apple ने जो फाइनेंशियल ईयर 22 का जो प्रॉफिट रिपोर्ट किया है, Microsoft और अमेजॉन को कंबाइन कर दो ना, उससे ज़्यादा किया है। Apple बहुत प्रॉफिटेबल कंपनी है और पिछले कुछ टाइम से Apple एक अच्छा काम भी कर रही है, ये मुझे पर्सनली लगता है। हाँ, कोविड की वजह से जो उनकी स्पीड है वो थोड़ी सी घट गई है। मुझे उम्मीद है एम थ्री से बहुत अच्छा आएगा एम थ्री। ये अगेन जिनको Apple का शौक़ है डिवाइसेस का, कंप्यूटर का, उनको समझ में आएगा, जिनको नहीं आएगा डरने की कोई बात नहीं है। अगली खबर, वेदांता और फॉक्सकॉन ने ढोलेरा को चुना है जहाँ पे वो अपनी चिप मैन्युफैक्चरिंग की फैक्ट्री लगाएंगे। डेढ़ लाख करोड़ के आसपास इन्वेस्टमेंट की प्लान है। ये बहुत ज़्यादा बड़ा एमओयू साइन किया गया गवर्नमेंट के साथ में। सबसे पहली चिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी इंडिया के अंदर बनने वाली, मतलब चिप्स बनेगी इंडिया के अंदर, सिलिकॉन चिप्स, जिसकी वजह से हम शायद हार्डवेयर की दुनिया में भी बहुत अच्छा काम कर पाए। अभी के टाइम पे हम सॉफ्टवेयर में तो राज कर रहे हैं, हार्डवेयर में भी करेंगे। दुनिया हमारे कदमों में होगी। अगली खबर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की है। तो उन्होंने बताया कि गवर्नमेंट ने 3400 करोड़ रुपीस अर्न किए हैं एनिमी properties बेच के। अभी के टाइम पे ये पहला ऐसा कुछ हुआ है देखा जाए तो। अब ये एनिमी प्रॉपर्टी क्या होता है मुझे भी देखना पड़ा भाई। एनिमी प्रॉपर्टी, एनिमी प्रॉपर्टी मतलब पाकिस्तान और चाइना जो लोग चले गए इंडिया छोड़ के आ, हमेशा के लिए, उनको एनिमी प्रॉपर्टी कहा जाता है। <laughs> नाम गलत है देखा जाए तो। एनिमी भाई तुम इंडिया छोड़ के चले गए तुम हमारे एनिमी। <laughs> ठीक है चलो कुछ कह नहीं सकते, नाम है क्योंकि ये टेक्निकल वर्ड है। अगली खबर फोर डे वर्क वीक की है। तो भाई यूके के अंदर ये बहुत ही ह्यूज सक्सेस रहा, मतलब हफ्ते में चार दिन काम करना है, तीन दिन छुट्टी। ठीक है, एज अ अगर आप नौकरी कर रहे हो तो आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा, पर मैं अपना बताता हूँ एज अ एम्प्लॉयर भाई मुझे समझ में नहीं आता। मुझसे तो यहाँ संडे भी मतलब ऐसा लगता है कि भाई संडे को भी इतना काम है कैसे ख़त्म होगा। मतलब मैं अपनी टीम की बात नहीं कर रहा, मैं अपनी पर्सनल लेवल पे बात कर रहा हूँ। मुझसे तो जितना काम दे दो, अभी ऐसा इस पीक करियर की लेवल के ऊपर हूँ मैं कि काम बहुत ज़्यादा है, टाइम कम है, ऐसा फील आता है। अगली खबर चाइना की जो ZTE है जो कि टेलीकॉम इक्विपमेंट्स बनाती है, उन्होंने भी ले ऑफ करने शुरू कर दिए हैं और कहा जा रहा है कि यहाँ पे भी उसी गंदे लेवल की फायरिंग चल रही है जैसे यूएस के अंदर हुई है। मतलब जो लोग दस दस साल से काम कर रहे थे कंपनी में, उनको भी निकाला गया है। अगली खबर यूएस बेस्ड जीएसवी वेंचर्स की है, तो उनका कहना है कि इंडिया एक बहुत ही एक्साइटिंग मार्केट है एडटेक इन्वेस्टर्स के लिए। मतलब एडटेक के अंदर इंडिया बहुत अच्छी है उनके हिसाब से। तो ये आप इमेज के अंदर देख सकते हैं कहाँ कहाँ पे कौन से कौन से सेक्टर के अंदर कौन सी कौन सी कंपनियां काम कर रही है। तो यहाँ पे आ, मैं आपसे पर्सनल लेवल पे पूछना चाहूँगा, आप कितने रुपए खर्च करते हो अपनी सेल्फ लर्निंग के ऊपर? मैं बात करके चलूँ तो मैं लोगों के पैकेज से ज़्यादा खर्च करता हूँ अपनी सेल्फ लर्निंग के ऊपर, मंथली बेसिस के ऊपर। जो अच्छा आप पैकेज बोलते हो ना, उससे ज़्यादा मैं अपनी मंथली सेल्फ लर्निंग के ऊपर खर्च करता हूँ। आज मैं मेंटरशिप के भी नया चस्का चढ़ा हुआ है, तो मेंटरशिप के भी डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए घंटे का दे रहा हूँ मैं, पर मज़ा आ रहा है, सीखने को बहुत कुछ मिल रहा है। अगली खबर नितिन कामत जी की है, Zerodha के जो सीईओ है, उन्होंने बोला अगर उनके आवर्स को एक्सटेंड कर दिया जाए तो इसकी वजह से उनको लगता है कि वर्क लाइफ बैलेंस में फ़र्क पड़ सकता है। हाँ, पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, पर उनको लगता है रिटेल इन्वेस्टर्स को भी इससे शायद उतना ज़्यादा फ़ायदा ना हो, ऐसा उनको लगता है। अगली खबर उदय कोटक जी की है, तो उन्होंने बोला कि जो Russia से ऑयल लिया जा रहा है डिस्काउंट के अंदर, उससे इंडिया को बहुत बेनिफिट हुआ है। उन्होंने कुछ गवर्नमेंट की तारीफ भी करी पिछले कुछ टाइम में जो गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए हैं। उन्होंने बताया जो गवर्नमेंट कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रही है वो एक अच्छी चीज़ है। छः परसेंट पे जो हमारा रियल जीडीपी ग्रोथ है वो एक अच्छी चीज़ है। तो बेसिकली तारीफ करी गई है, ठीक है। मैं देखो सिंपल सी बात, मैं जो बात होती है वो बताता हूँ, पर मुझे एक दूसरी साइड भी अच्छी लग रही है जो शेयर करनी बनती है। राहुल गांधी भी कम बैक कर रहे हैं दूसरी साइड पे अगर देखा जाए, उस लेवल पे नहीं करेंगे, हाई चांसेस है कि बीजेपी आने वाली, पर अगली बार 2024 की बात कर रहा हूँ। पर मुझे लगता है राहुल गांधी भी बहुत अच्छी मार्केटिंग कर रहे हैं, थोड़ा सा लेट हो गए पर काम ठीक है। सबसे पहले भारत जोड़ो किया, ठीक है। प्लान ये था भारत जोड़ो में पूरा हर जगह से हर नेताओं से मिलेंगे, वहाँ के सारे लोगों से एक नया अलायंस बनाया जाएगा जो बीजेपी के खिलाफ लड़ेगा। एट लास्ट जब पूरा ख़त्म हुआ, सब अलायंस वाली कंपनीज को बुलाया, मतलब सारी पार्टीज़ को बुलाया गया, सारी पार्टीज़ नहीं आई, बहुत सारी पार्टीज़ नहीं आई, तो अलायंस शायद उतना स्ट्रांग नहीं बन पाएगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब वो मूव कर रहे थे तो उन्होंने अपनी दाढ़ी बढ़ा ली है, ठीक है। अब वो मोदी जी वाला कर रहे हैं, वो वाइट दाढ़ी लेके आ रहे हैं, डाई कर सकते हैं, वो उतने बुढ़े भी नहीं हैं जितनी वो दिखा रहे हैं अपनी लुक के अंदर। तो वो दिखा रहे हैं ये बाल मैंने धूप में सफ़ेद नहीं किए, ठीक है। वो ऐसा दिखाना चाह रहे हैं कि दिस इज़ एक्सपीरियंस. प्लस अभी रिसेंटली मैंने उनकी एक वीडियो भी देखी, यूट्यूब के अंदर ही डाल रखी थी, उसके अंदर वो Adani वाले मुद्दे के ऊपर बात कर रहे थे और वो हाईली एडिटेड वीडियो थी।
नॉर्मली इनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है, कुछ भी बोल देते हैं, पर यहाँ पे हाईली एडिटेड में कुछ भी बोलने वाली शायद अगर उन्होंने बोला भी हो तो उसको हटा के इतनी रिफाइंड वीडियो निकाली गई, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ थी। अब दूसरे साइड ऑफ स्टोरी है कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मुझे लगता है कि कई बार राहुल गांधी ठीक भी बोलते हैं, पर मीडिया उसको मैनिपुलेट करके हमारे सामने ऐसा पेश कर देती है कि हमको लगता है कि यार वो ऐसा है, यहाँ से आलू डालूंगा, यहाँ से सोना निकालूंगा। तो राहुल गांधी ने किसी चीज़ के को समझाने के लिए वो एड्रेस किया था, पर खाली वही लाइन ले आए और वो लाइन ला के हमको मार्केट करके दिमाग में वाइट वॉश कर दिया कि भाई ये तो ऐसी बातें करते हैं। वो अगर दो घंटे बोलते हैं उसमें से दो मिनट निकाल देंगे कुछ भी और वो दिखा देंगे हमको, देखो उन्होंने ऐसा कुछ किया, पर क्या काम की बातें करी थी वो बात ही कभी नहीं दिखाई जाती। अगर हम भारत जोड़ो की बात करके चले तो वो उतना कवर नहीं हुआ है। एज अ मार्केटर सिंपल सी बात, ये मेरा मार्केटिंग वाली चुल बच जाती है, इसलिए मैं चीज़ें शेयर करता रहता हूँ। मैं पॉलिटिक्स से बहुत दूर रहता हूँ, मुझे नहीं पसंद ये पॉलिटिक्स वाला मुद्दा, पर एज अ मार्केटर मुझे ये चीज़ें बहुत पसंद आती है, बहुत एक्साइटिंग लगती है, तभी मैं शेयर करता रहता हूँ। अगली खबर, रिपोर्ट्स के हिसाब से इंडिया ने Russia से स्टील जो इंपोर्ट किया है वो भी एट ईयर हाई के अंदर पहुँच गया। अप्रैल से जनवरी की अगर हम बात करके चले, और अगेन ये अच्छी चीज़ है, इंडिया बहुत ज़्यादा Russia से ले रहा है सस्ते में। अब हमको नहीं पता कितना सस्ते में स्टील आ रहा है। अगली खबर, कंज्यूमर अफेयर के जो सेक्रेटरी है रोहित कुमार, उन्होंने बोला business को रीजनेबल प्रॉफिट मार्जिन रखने चाहिए। चैरिटी की बात नहीं करी जा रही, पर रीजनेबल प्रॉफिट मार्जिन रखने चाहिए। बेसिकली उनका कहना है कि अगर आप कोई चीज़ को बनाने में सौ रुपये लगाते हो तो आप एक सौ दस में बेचो, आप डेढ़ सौ रुपये प्राइसिंग मत रखो। मैं थोड़ा सा इसके अगेंस्ट हूँ, मेरा मानना है कि ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, सबकी अलग अलग प्राइसिंग है, अलग अलग है, तो मार्जिन्स मैटर नहीं करते, रेवेन्यू मैटर करता है। अब सिंपल सी बात, एम आई जैसी कंपनी है वो बहुत ज़्यादा वॉल्यूम करती है, पर वो हर फ़ोन के अंदर बहुत छोटा अमाउंट बनाती है। पर Apple की बात करके चले, वो हर फ़ोन में बहुत मोटा अमाउंट बनाती है, पर वो उतने फ़ोन नहीं बेचती है। तो स्ट्रैटेजीज दोनों अलग अलग है। अब बोलोगे Apple का भाई प्रॉफिट तो सबसे हाईएस्ट है, पर Apple बाकी चीज़ों से भी बहुत ज़्यादा पैसा कमाती है। अगली खबर, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यूफ्लेक्स के ऑफिस में रेड मारी है बोगस बिल के चलते, ऐसा रिपोर्ट्स बता रही है। अब यूफ्लेक्स पैकेजिंग होती है ना, फूड पैकेजिंग, उसका है कंपनी है, और ये बड़ी कंपनी है, मैंने पहले भी इनके बारे में बहुत बार सुना। अगली खबर ट्राई की है, तो ट्राई ने मैंडेट करा है डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग्स के अंदर। अब ये थोड़ा समझा देता हूँ, मुझे भी लगता है इसकी प्रॉब्लम है। जैसे मैं जिस सोसाइटी में रहता हूँ उस सोसाइटी के अंदर आपको सिर्फ एयरटेल मिलेगा और कोई नहीं मिलेगा। अब मुझे एयरटेल नहीं पसंद या कोई भी इशू है, मुझे कोई और प्रोवाइडर चाहिए, मैं नहीं ले सकता। उनका कहना है कि भाई हमने तो एयरटेल की तारें बिछवा रखी है, आपको लेना है तो वही ले लो और कोई ऑप्शन नहीं है। तो this is unfair practice ना, सीसीआई पे जा सकते हैं इन बातों के चक्कर में। बाकी ये छोटा वॉल्यूम है, इस चक्कर में सीसीआई के साथ नहीं जाएगा। पर अगर सीसीआई इसको कंसिडर करके चले ऑल्दो वो नहीं करेगी क्योंकि सीसीआई बाहर की कंपनीज़ को ज़्यादा करती है, इंडियन कंपनीज़ के ऊपर ज़्यादा उंगली नहीं उठाती है। पर अगर इस चीज़ें इसके ऊपर देखें तो कितनी सोसाइटीज़ ऐसी होगी जहाँ पे फोर्सफुली एक ही इंटरनेट कनेक्शन हमको फोर्स किया जाता है कि तुम यही लो और कोई नहीं ले सकते। तो जब भी कोई बिल्डिंग बन रही है तो उनको अपनी वायरिंग बिछानी होगी। मतलब जैसे अगर मैं अपने घर की बात करके चलूँ तो उसमें पहले से घर लेने के टाइम पे ही वायरिंग बिछी हुई है, बिल्डिंग के अंदर पहले से ही वायरिंग बिछी हुई है, बाहर एक हब बना रखा है जिस पे एयरटेल वाला भी आ सकता है, जियो वाला भी आ सकता है और कोई भी प्रोवाइडर आ सकता है, वहीं से इंटरनेट दे सकता है। तो उनको हमारी बिल्डिंग में घुसने की जरूरत नहीं है, वो बाहर से ही हमको प्रोवाइड कर देंगे और वो मेरे घर तक आ जाएगा, जैसे बिजली का होता है वैसा वाला। अगली खबर सऊदी मिनिस्टर की है, तो उन्होंने बोला जो ओपीईसी का डिसीजन था कि हमको अपनी ऑयल प्रोडक्शन को कम करना है, वो मार्केट के बेसिस पे था, पॉलिटिक्स नहीं था उसके अंदर। अब उनका ऐसा कहना है, हमने इस चीज़ को बहुत कवर किया था, मुझे थोड़ा सा पॉलिटिकल एंगल भी लगा था इसके अंदर। अगली खबर Adani पोर्ट्स की है, तो Adani पोर्ट्स 1500 करोड़ का लोन रीपे कर चुका है और उनका कहना है अभी शॉर्ट टर्म और पे रीपे कर देगा अगले महीने 1000 करोड़ तक का। बढ़िया चीज़ है, बहुत ज़्यादा रीपेमेंट चल रही है, Adani बहुत ज़्यादा कंट्रोल लेवल पे काम कर रहे हैं। अभी आगे एक और न्यूज़ है, फिर समझाऊंगा थोड़ा डिटेल के अंदर। अगली खबर, रिपोर्ट्स के हिसाब से ट्विटर और फायरिंग कर रहा है अपनी सेल्स टीम की, उनका एड रेवेन्यू घटा है, सेल्स टीम निकालो। एड रेवेन्यू क्यों घटा, मतलब तुम एड्स नहीं बेच पाए, सेल्स टीम निकालो। बहुत सारे लोग छोड़ के गए हैं ट्विटर एडवर्टाइजर्स की अगर हम बात करके चले तो। अगली खबर अमेजॉन की है, तो गवर्नमेंट ने अमेजॉन को बोला है कि आपके खुद के प्राइवेट लेबल्स है, गुड है, पर वो स्टार्टिंग में रिजल्ट पेज पे स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आए, दिस इज़ नॉट गुड. पर मेरा मानना है कि, वैसे मानता हूँ मैं अमेजॉन चीटिंग करता है, पर मेरा मानना है कि इसमें कुछ अनफेयर फेयर नहीं है। जो प्रोडक्ट अच्छा है वो प्रोडक्ट ऊपर आना चाहिए, जो नहीं है वो ना आए। अब वो इनका है या नहीं है वो मैटर नहीं करता। अब सिंपल सी बात, कहानी ये है कि अमेजॉन बेसिक्स की अगर बात करके चले, वो इतना स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट बना दिया ना उन्होंने कि उस रेट में वो स्पेसिफिकेशन और कॉम्पिटिटर्स दे ही नहीं सकते। तो ये सर्विस की बात नहीं कर रहा मैं, पर मैं प्राइस टू फीचर्स वाली बात करके चले तो अमेजॉन बेसिक हर चीज़ का टॉप सेलर बन सकता है। अगली खबर, रिपोर्ट्स की अगर बात मान के चले तो गौतम Adani जो है वो बिड के अगेंस्ट जाएंगे पीटीसी इंडिया के, मतलब वहाँ पे बिडिंग नहीं करने वाले। इससे पहले जो कोल प्लांट प्रोजेक्ट को उनको खरीदना था वो भी उन्होंने रोक दिया था, सात हज़ार करोड़ का था। तो बेसिकली क्या किया जा रहा है, पैसे बचाने की कोशिश करी जा रही है, मेजरली ये सारी चीज़ें चल रही है। अगली खबर, कंज्यूमर अफेयर सेक्रेटरी ने Byjus को बोला है कि शाहरुख खान की जो आपकी ऐड आती है वो अच्छी नहीं है, जहाँ पे वो बोला जाता है कि दो ट्यूटर्स रखो ना, एक से बेटर ही है वो।
तो <laughs> अगर आपने ऐड देखी हो तो आपको समझ में आ गई होगी। तो सिंपल सी बात, Byjus तो ये मार्केट कर रहा है ना कि हर सब्जेक्ट का आपके पास अलग टीचर है, एक ही टीचर रखने की ज़रूरत है, ये है वो है, और ऊपर से शाहरुख खान आके बोल रहा है तो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ रहा है। अब सिंपल सी बात, Byjus वालों ने क्लेरिफाई कर दिया कि भाई हमारी मार्केटिंग स्ट्रेटजी चेंज हो रही है, अब हम गलत चीज़ें नहीं करेंगे। अभी उन्होंने प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करी है और उन्होंने बोला है कि हम अपने ग्रुप लेवल पे प्रॉफिटेबल जाना चाहते हैं ओवरऑल, मतलब पूरा ग्रुप को पॉजिटिव लेके जाएंगे। अगली खबर माई गेट की है, तो उन्होंने भी तीस परसेंट अपने एम्प्लॉयज़ को निकाला है। माई गेट बेसिकली अगर आप सोसाइटी वाले हो तो वहाँ पे आप कई बार देखते होगे कुछ सोसाइटीज़ के अंदर एंट्री से पहले रोक लेते हैं, फिर आपसे नंबर मांगते हैं, फिर आपके फ़ोन पे ओटीपी आता है, फिर उससे बढ़ते हैं। तो ये जो वेरिफिकेशन वाला पूरा सिस्टम है माई गेट प्रोवाइड करता है। तो ये एंट्री वाला मैकेनिज्म वाला तो कई लोगों ने यूज़ किया होगा शायद। जो आप चैटबॉट पे प्रॉम्प्ट लिखते हो ना, वो भी एक बहुत ही हाई लेवरेज स्किल है। मेरा मानना है जैसे गूगल पे सर्च मारना भी एक स्किल है ना, आज के टाइम पे सब लोग कोर्स कोर्स की बात करके चलते हैं ना, बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है गूगल पे सर्च मारना। मैंने देखा है लोगों को गूगल पे सर्च नहीं मारना आता। अब आप कहोगे बहुत आसान होता है, बहुत मुश्किल होता है गूगल पे सर्च मारना। मतलब मेरे लिए आसान है, पर मैंने लोगों को देखा जो चीज़ मैं जल्दी सर्च मार लेता हूँ वो सर्च ही नहीं मार पाते, तो उनको पता नहीं है सर्च काम कैसे करता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास एक अनफेयर एडवांटेज है कि मैंने एसईओ सीख रखा है, मुझे एसईओ आता है, इसलिए शायद मैं सर्च को समझता हूँ कि क्या लिखूंगा तो क्या आ जाएगा। अगली खबर रिपोर्ट्स के हिसाब से एक चाइनीज़ ऐप है वो अमेजॉन से आगे निकल गई है यूएस के अंदर। अगर हम डाउनलोड्स की बात करके चले, मतलब सबसे बड़ा प्लेयर बन गया, बहुत बड़ी बात है भाई। अभी रिसेंटली वो आई थी और इससे आगे निकल गई। अगली खबर भाई मार्केट की है, तो मार्केट का आप हाल देख सकते हैं। Adani एंटरप्राइजेस फिर हमको नीचे दिखाई दे रहे हैं। ये कहीं ना कहीं इस चार्ट के अंदर रहना हमेशा से आते हैं, इनको एक स्ट्रेटजी आती है चार्ट में कैसा रहा जाए। कभी टॉप लूजर्स में होते हैं, कभी टॉप गेनर्स में होते हैं, मतलब इस लिस्ट में होते ही है। तो चलो इसी के साथ आज की न्यूज़ खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।